नमस्कार दोस्तों आज आप इस वीडियो में देखेंगे 48 मिटर अस्पान PSC बॉक्स गडर का स्टेजिंग एरेजिमेंट ये जो अस्पान है 48 मिटर का दो अस्पान है ये पहला अस्पान है और वो दोसरा है दोस्तों इस वीडियो में आप ड्रॉइंग के साथ साथ जो साइट पर वर्क चल रहा है स्टेजिंग का उसका सारा डेटेल देखेंगे तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं साइट से दिखाना उसके बाद आपको ड्रॉइंग से इसका पूरा जो डिटेल है उसको दिखाएंगे दोस्तों ये हमारी इस प्रोजेक्ट का बायडक नमबर फोर है जिसमें जो पहला एवैटमेंट है एवन ये एवन है एवन के बाद दूसरा पीयर है पीवन उसके बाद तीसरा जो पीयर है पीटू तो फोर्टी एट मिटर का दोग अस्पान हुआ फाला असपान ये और दूसरा असपान वह हुआ इसके जो फोटिंग है उसमें सबसे पहले PCC किया गया है PCC करने के बाद इसमें आरसीसी फोटिंग कॉंटिन्यू डाला गया है 14 मीटर 800 और इसका जो विथ है 2 मीटर 400 का है जो मिश्री को भेज आ रहा है हो मैं लेके आता है उसके बाद से इस पे कॉलम हेड जो 750 बाई 750 का ये लेंध है और विथ और इसका जो ठीकनेश है 2 मीटर का है उसके बाद ये सारे कॉलम को इस पे प्लेशिंग किया गया है एस पर ड्रॉइंग की अनुसार उसके बाद इसके जो टॉप में एक और कॉलम हेड एस पर लेबल के अनुसार दे करके उसके उपर ISMB 300 का क्रोस गडर दिया गया है उसको मैं आपको दिखाऊंगा उसके बाद इसमें जो ब्रेसिंग है आप देख सकते हैं क्रोस ब्रेसिंग और इसके साथ क्लैम्पिंग किया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ये बाराँ आमेकम का स्टील है Jaam त्रेडिंग करके और यह क्लैम्पिंग किया गया है यह 50-50 बाई 6 का और इसका सेंटर डेढ़ सांटर होल इसके नुसार यह पूरा क्लैम्पिंग किया गया गया है कोलं के सात दोस्तों एक अस्पान में दो कॉलम खड़ा किया गया है जैसा कि आप देशकते हैं एक रू में आठ डॉबल कॉलम को प्लेसिंग किया गया है एक अस्पान में 14 मीटर 800 का आप देख सकते हैं इसमें जो ट्रस है एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ आठ रो में प्लेसिंग किया गया है उसी तरह से जो एक अस्पान अगर बुला जाए तो आठ तरीका 24 नमबर ट्रस हो गया 48 मीटर बॉक्स गडर का स्टेजिंग करने के लिए अब दोस्तो ये पीर है पीर पीवन का स्टेजिंग जो एरेजमेंट है आप दिख सकते हैं इसके जो साइड में दो-दो कॉलम को भर्टिकली प्लेसिंग किया गया है जैसा कि आप दिख सकते हैं वीडियो में इसका मैं आपको ड्रोइंग भी दिखाऊंगा इसलिए सबसे पहले side पे दिखा दे रहा हूँ कि इसका staging arrangement कैसे किया गया है सेम होई process PCC भी इसका भी किया गया है उसके बाद column head के उपर tower tower को एक दूसरे से connection करने के लिए MS pipe और angle cleared 12 mm steel cane के साथ में placing किया गया है दोनों side में एक इस side है और इसके दूसरे side भी तो यह pier का हो गया और abattement का यह मैंने आपको दिखा दिया तो bottom का जो staging arrangement है वो मैंने आपको दिखा दिया अब लेके चल रहा हूँ top में अब दोस्तों मैं आ गया हूँ top में इसको ध्यान से देखिए video ताकि जब इसका मैं आपको दिखाऊंगा ड्रॉइंग तो समझ में clearly आएगा यह पहला span है 48 मीटर का जो जो शट्रिंग प्लेशिंग टॉप में complete हो चुका है सोफिट का और वेब वाल का केंटी लीवर का भी इसका complete हो चुका है इसके जो second span है उसका still placing चालू है सबसे पहले आज मैं आपको दिखा रहा हूं स्टेजिंग का यह बीरिंग को प्लेशिंग कर दिया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में स्लीव के साथ इसका उपर में अभी एस्टिल प्लेशिंग किया जाएगा अब दोस्तो मैं आपको टॉप का स्टेजिंग एरेजमेंट है उसको दिखा रहा हूं सबसे पहले जो टावर कंप्लिट होने के बाद इसमें कॉलम हेट लगाया गया है इसमें दो कॉलम हेट दिख रहा है उसके बाद कॉलम हेट के उपर यह ISMB 300 का है यह ISMB 300 का यह प्रत्रू आउट लगाया गया है जो विथ है बारा मेटर का उसके लेंथ के अनुसर उसके बाद इस हाई यह ISMB 300 के ऊपर यह 14.800 का जो ट्रस है उसको प्लेसिंग किया गया है ट्रस को एक दुसरे से कनेक्ट करने के लिए दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं 75-75-8 का टाइ एंगल एक दुसरे से कनेक्ट किया गया है पर ट्रस में यह टॉप में भी है और बॉटम में भी आपको दिखाई दे रहा है वो देख सकते हैं इस तरह से यहां तक कंप्लीट होने के बाद फिर इसमें यह ISMB 125 का रणर के रूप में दिया गया है 600 सेंटर टो संटर इसका स्पेसिंग है उसके बाद इसमें उडेन गुट का प्रवाइड किया गया है उसके बाद से इसमें उडेन गुट का प्लेसिंग किया गया है उडेन गुट का के बाद इसमें शट्रिंग प्लेट 50 mm thickness का लगाया गया है शट्रिंग प्लेट के बाद फिर ये स्लोप पर्टशन जो वेब वाल है उसका स्टेजिंग किया गया है शट्रिंग प्लेशिंग और सबसे इंपोर्टन इसमें ये है कि इसका जो सपोर्ट करने के लिए टर्ण बकल का इस्तिमाल किया गया है ये कैंटी लिवर पर्टशन है कैंटी लिवर पर्टशन में जो टर्ण बकल से हम सपोर्ट दे रहे है आई एस एमसी हंड्रेड का चैनल है जिसमें एंगल कलीड लगा करके और टर्ण बकल के साथ उसका नॉट और बोल्ट जोइन करके ये प्लेसिंग किया गया है इसमें तीन साइज का टर्ण बकल है दो मिटर का 2350 और 2450 इस तरह से ये पूरा हमारा स्टेजिंग कम्प्लीट हो गया है दोस्तों अब मैं आपको हिल साइड से इसका जो टॉप भीव है उसको दिखा रहा हूं जिसमें आप देख सकते हैं दोनों अस्पान का स्टेजिंग कम्प्लीट हो गया है दोस्तों बोक्स गॉडर का बीवी एस विथ ड्रॉइंग के अनुसार और इसका जो डेविएटर ब्लोक, ब्लिस्टर ब्लोक, स्लेब सबका मैं बीवी एस आपको दिखाऊंगा और साइड पे और ड्रॉइंग के अनुसार इसका वीडियो आपको दिखाऊंगा और यह है दोस्तों 95 मेटर का यह भी कंटिनुवस है वाइड़ सलेब जिसका स्टेजिंग एरेजमेंट अभी कंप्लिट नहीं हुआ है चल रहा है इसका भी आने वाला वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा स्टेजिंग कंप्लिट होने से दोस्तों यह भाइड़ सलेब है जो पूरी तरह से कंप्लिट हो चुका है इसका बीबियेस विथ ड्रोइंग के अनुसार साइट पे कैसे प्लेसिंग किया गया है इसका सारा डेटेल मैंने वीडियो बनाया है आप उसको हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते है उसके साथ साथ इसका कॉंक्रीट कॉंटिटी यह कैंटी लीबर पर्षन है और सोफिट पर्षन है हंच कितना लगा यह टोटल कलिकुलेशन आट सो नो एमक्यू लगा है 90 मिटर के स्पान में तो कैसे आया उसको वीडियो आप देख सकते हैं अगर आप देखना चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल पर यह एवेलेबल है अब मैं आपको ड्रोइंग में दिखा रहा हूँ यह एलिवेशन है जिसमें आप देख सकते हैं यह एवन पीवन और यह पीटू दोनों एवेटमेंट और पीवन के बीच में डॉबल रो में दो नमबर आफ टावर प्लेसिंग किया है कहज़ेशन के मैंने अभी साइट प और इसमें TRUS यह दिर देके सकते हैं यह TRUS 14re 180 म shared तिन नमबर आफ रो में TRUS को प्लेसिंग किया गया है उसी तरह से दूसरी से इसपाल में भी से उसयी प्लेसिंग किया गया है दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करें जिससे की आने वाला वीडियो आपको मिल सकें धन्यबाद